नमस्कार दोस्तों, मैं Dr Lalit Kumar Gangele अपने चैनल के एक और वीडियो में आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और दोस्तों, ये भी एक वीडियो ऑन डिमांड है। जैसा कि आप जानते हैं कि मिस्टर राहुल देमरी जी ने एक बहुत लंबी सी लिस्ट मेरे को कमेंट सेक्शन में भेजी थी, जिस पे मैं ऑलरेडी एक रीनल स्टोन पे वीडियो बना चुका हूँ। और उनका जो सेकंड टॉपिक था, जो उनने इस लिस्ट का सेकंड जो वीडियो जो सजेस्ट कर रहे थे वो वो था gallstone. तो मैंने सोचा कि क्यों ना पत्थरों की बात हो ही रही है तो सारे पत्थर के वीडियो जो है वो साथ में कवर कर लिए जाएं, इसलिए ये जो वीडियो है ये gallstone के बारे में है। और एक और मेरे सब्सक्राइबर जिन्होंने कमेंट सेक्शन में कमेंट किया है, मिस्टर केतुल भाटिया जी, तो he is saying this that कि sir please make the video on intermittent disease. तो केतुल जी, मैं नहीं समझ पा रहा हूँ कि आप किस चीज़ को इंटरमिटेंट डिजीज़ बोल रहे हैं। क्या आप इंटरमिटेंट फीवर के ऊपर वीडियो देखना चाहते हैं? और अगर इंटरमिटेंट डिजीज़ है तो थोड़ा सा कमेंट सेक्शन में फिर से कमेंट करिए और इस चीज़ को क्लियर करिए कि आप किस बारे में वीडियो देखना चाह रहे हैं। मैं पूरी कोशिश करके उसको बनाने की कोशिश करूँगा। तो दोस्तों, जैसा कि आपने बहुत लाइक करा पिछला वीडियो जो था, पिछले का पिछला वीडियो जो था वो था रीनल स्टोन के बारे में। और इसलिए क्योंकि अपन रीनल स्टोन में मैंने आपसे चर्चा करी थी कि रीनल स्टोन के पीछे लिथेमिक कॉन्स्टिट्यूशन है, जो होम्योपैथी का कंसेप्ट है कि what is what is the lithemic constitution. और उस लिथेमिक कॉन्स्टिट्यूशन का जो सेकंड स्पॉट है जहाँ पे ये लिथीमिया की टेंडेंसी, पथरी बनाने की टेंडेंसी एक बॉडी में होती है, that is the gallstone. तो ये जो वीडियो है ये गॉल ब्लैडर के स्टोन के बारे में है। तो दोस्तों, इसको डिटेल में पढ़ने के लिए और समझने के लिए आइए दूसरी स्क्रीन पे चलते हैं। तो दोस्तों, gallbladder stone को डिटेल में समझने के लिए कुछ तीन चार बातें हैं। पहले समझना पड़ेगा गॉल ब्लैडर क्या है। उन्हीं दर्शकों के लिए मैं ये बोल रहा हूँ जो नॉन मेडिकल फील्ड से बिलोंग करते हैं, जिनको शायद ये बीमारी हो और वो इसके बारे में इसके इलाज के सहित और जानकारी भी चाहते हो, ठीक है ना। तो पहले हम जानेंगे गॉल ब्लैडर क्या होता है, उसके बाद हम जानेंगे gallstone क्या होता है, उसके बाद हम जानने की कोशिश करेंगे कि gallstone होने के मेन कारण क्या होते हैं, है ना। और उसके बाद हम जानेंगे कि इसका होम्योपैथिकली क्या ट्रीटमेंट होता है और एलोपैथिकली क्या प्रोबेबिलिटीज हैं, ये लोग एलोपैथी में क्या करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हम गॉल ब्लैडर को समझने से। अब जैसे कि आप इस डायग्राम के अंदर देख पा रहे हैं कि गॉल ब्लैडर कुछ और नहीं, आपके हिपेटोबिलियरी एपरेटस का पार्ट है। Are you getting my point? Hepatobiliary apparatus, hepato मतलब लीवर, बिलियरी मतलब जो लीवर से बाइल निकलता है और वो बाइल के पूरा का पूरा जो संचालन होता है, तो ये कहीं ना कहीं हिपेटिक एपरेटस का एक छोटा सा सब ऑर्गन होता है गॉल ब्लैडर, ठीक है। आप जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे हैं ये लीवर है, और ये लीवर से लगा हुआ एक छोटा सा पाउच होता है। जैसा कि आपने वो बीपी इंस्ट्रूमेंट देखा है, वो जो पुराने ज़माने का होता था जिसमें वो मर्क्यूरी होता था, तो उसका कैसा वो पंप करने का एक हमारे हाथ में होता था, बिल्कुल एग्जैक्टली उसी डिज़ाइन का एक छोटा सा पाउच जो होता है, that pouch is known as what, gall bladder. इसमें मैं कई आपको तस्वीरों से बताने की कोशिश करूंगा। ये देखिए, ये गॉल ब्लैडर है, ठीक है ना, ये गॉल ब्लैडर है। ये जस्ट कहाँ पे होता है, ये जैसे लीवर होता है, लीवर के जस्ट नीचे होता है। देखिए लीवर होता है, लीवर के जस्ट नीचे एक पाउच जैसा होता है और इस पाउच के अंदर बस ये एक सिंगल एंड होता है इसका, ये मतलब सिंगल एंडेड है, इसका डेड एंड होता है कि इसके अंदर कोई चीज़ आती है फिर वो उसी जहाँ से एंटर होगी वहीं से निकलेगी। तो एक छोटा सा पाउच जो कि हिपैटिक एपरेटस का पार्ट होता है, उसको हम कहते हैं गॉल ब्लैडर। अब दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट कि भाई गॉल ब्लैडर क्या होता है और क्यों होता है। लीवर क्या बनाता है? लीवर बाइल बनाता है। What is bile? Bile मतलब पित्त। बाइल का क्या काम है? बाइल हेल्प करता है काय में? बाइल हेल्प करता है इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट में। मतलब जो हम फैट, जो हम वसा खाते हैं, जो हम चर्बियां खाते हैं, फैट समझते हैं ना आप, लिपिड, तो जो फैट हम खाते हैं उस फैट को पचाने के लिए, ठीक है, उस फैट को पचाने के लिए बाइल हेल्प करता है। बाइल उसको पचाता नहीं है, बाइल हेल्प करता है। बाइल क्या काम करता है? बाइल करता है इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट। इमल्सिफिकेशन का मतलब कि जो फैट होता है वो जनरली पानी में नहीं घुल पाता, और हमारी बॉडी का काम करने का जो मीडियम होता है, जिस मीडियम में हमारी बॉडी के सेल्यूलर और मॉलिक्यूलर एक्टिविटीज़ होती हैं, वो होती हैं मॉलिक्यूलर लेवल पे, at the level of water के मीडियम में। वो वाटर के मीडियम में हमारी बॉडी के काम करते हैं, समझ रहे हैं? मतलब जितने भी केमिकल रिएक्शंस होते हैं, गिव एंड टेक होता है, ऑक्सीजन को देना और कार्बन डाइऑक्साइड को लेना, ये सब वाटर के मीडियम में होता है। तो उस फैट को पचने योग्य स्थिति में लाने के लिए हमको ये ज़रूरत है कि उसको हम इमल्सीफाई कर दें। और इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट का काम क्या करता है? गॉल ब्लैडर करता है। अब ये आप बोलोगे कि बाइल तो साहब लीवर से निकलता है, तो फिर ऊपर वाले ने गॉल ब्लैडर क्यों बनाया है? गॉल ब्लैडर का क्या काम होता है? भाई वो डायरेक्ट भी बन के निकल जाता है। दोस्तों दिक्कत यहीं पर है कि जो बाइल होता है वो करंट रियल टाइम में नहीं बन पाता। मतलब बाइल का प्रोडक्शन बहुत धीरे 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 24 घंटे चलता रहता है। और ये जब बाइल बन जाता है तो ये बाइल जो होता है वो इस गॉल ब्लैडर के अंदर स्टोर हो जाता है जाके। ये स्टोर इसलिए हो जाता है क्योंकि अगर ये नहीं होता और मैं रियल टाइम में खाना खाता तो शायद मेरे को उतना पित्त नहीं मिल पाता जो मेरे को डाइजेशन के लिए ज़रूरी है।
आप समझ रहे हैं मेरी बात? तो ऊपर वाले ने इसलिए एक पाउच दे दिया, एक मतलब रिजर्वायर दे दिया कि भाई ठीक है, आपका नहीं बनता तुरंत बाइल, धड़ पेड़ आप नहीं बना पाते रियल टाइम में, तो आप बनाते रहो, इसमें आपको उसको इकट्ठा कर लो कि जब भी आप भोजन करो तो उस भोजन के साथ ये क्या होगा, ये, ये वहाँ पे आपका ड्रेन होगा और ये खाने को पचाने का काम करेगा। तो ये होता है गॉल ब्लैडर, ठीक है ना। तो अब हमने जाना गॉल ब्लैडर क्या होता है, गॉल ब्लैडर काम क्या करता है साहब। गॉल ब्लैडर पित्त को रिजर्वायर रिजर्व करके रखने का काम करता है कि आप जब भी भोजन करें तो ये जो पित्त होता है, बाइल होता है, ये आपके डाइजेस्टिव ट्रैक में जाके इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट और आपकी पाचन तंत्र की प्रोसेस के अंदर सहायता दे सके, है ना। तो this is known as the gall bladder, ठीक है। अब सीधे हम आते हैं गॉल ब्लैडर में स्टोन का मतलब, अरे भैया कॉमन सेंस है, गॉल ब्लैडर के अंदर जब पत्थर पड़ जाएंगे, ठीक है ना, तो इसको हम क्या कहेंगे, इसको हम कहेंगे गॉल स्टोन। इसके कई सिनोनेम भी हैं, गॉल स्टोन भी बोलते हैं इसको, कोलेलिथियसिस भी बोलते हैं, कोलेलिथियसिस, ठीक है ना। कई बार जब गॉल ब्लैडर में स्टोन है, कोलेलिथियसिस है, उसके साथ साथ इन्फ्लामेशन भी हो जाता है गॉल ब्लैडर का, वो एक्यूट एक इमरजेंसी होती है, that is what is known as the cholecystitis, है ना। तो ये कोले शब्द जो है गॉल ब्लैडर के लिए, लिथियसिस मतलब पथरी। तो सीधी सी बात है, whenever we have the पथरी in the gall bladder it is known as the cholelithiasis, ठीक है ना। तो ये आप ये देख रहे हैं इस तरह के पत्थर होते हैं, ये इतने बड़े बड़े पत्थर निकलते हैं, कई बार वाकई में लिटरली पथरी निकलती है, लिटरली पथरी निकलती है ना। तो ऐसे मतलब यू, यू आप गूगल करेंगे कई बार ऐसे बिल्कुल ऐसा गॉल ब्लैडर की हालत ख़राब हो जाती है, गॉल ब्लैडर बिल्कुल ही मतलब इर्रेगुलर शेप का हो जाता है, मतलब बहुत कुछ होता है। ये this is a very good example, ठीक है ना। अब एक चीज़ हमेशा दिमाग में रखिएगा कि गॉल ब्लैडर में जब पथरी होगी ना, ये पथरी कहीं निकलेगी नहीं। जैसे आपकी किडनी की पथरी कई बार निकल जाती है यूरिनेशन के थ्रू, गॉल ब्लैडर की पथरी के निकलने का कोई भी सिस्टम नहीं होता। अब आते हैं कॉज ऑफ गॉल स्टोन, क्यों होता है गॉल स्टोन, ये भी तो समझना पड़ेगा ना, क्योंकि ट्रीटमेंट तो एक मिनट की बात है, चार मेडिसिन बताना है ट्रीटमेंट हो जाएगा, पर ये सब चीज़ें भी जानना जरूरी है। अब मैं कॉज ऑफ गॉल स्टोन पे आने के पहले मैं दो चीज़ें पढ़ूंगा, दो चीज़ें आपको बताना चाहता हूं कि हमारे शरीर में कोलेस्ट्रॉल आता कहाँ से है, ठीक है ना, क्योंकि कोलेस्ट्रॉल का गॉल स्टोन से बहुत इंपॉर्टेंट रिलेशनशिप है। मैं इसलिए ये बात कर रहा हूं कि fact about the cholesterol. <coughs> Sorry, cholesterol is a fat like waxy substance that helps your body to make the cell membrane.
Many hormones and vitamin D. मतलब कोलेस्ट्रॉल जो होता है ये कैसा होता है, वैक्स जैसा होता है, तो हम सब पता, हमको सबको पता है। और ये क्या करता है, हमारी बॉडी के अंदर सेल मेम्ब्रेन को बनाने में मदद करता है, ठीक है। जितनी भी सेल मेम्ब्रेन्स होती है, सेल पढ़ा था यूनिसेल्यूलर में सेल, तो सेल की जो मेम्ब्रेन होती है वो बेसिकली कोलेस्ट्रॉल से बनती है और पूरी बॉडी सेल से बनी है, इसलिए कोलेस्ट्रॉल हमारे बॉडी के काम करने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कई हार्मोन और विटामिन डी का भी सिंथेसिस कोलेस्ट्रॉल की प्रेजेंस में होता है। अब सवाल पैदा होता है कोलेस्ट्रॉल हमारी बॉडी में आता कहाँ से है। लोगों को एक ही गलत फहमी है कि सर हम खाते हैं तो कोलेस्ट्रॉल आता है। जी नहीं, आप खाते हो तब तो आता ही है कोलेस्ट्रॉल नॉन वेजिटेरियन डाइट से। But the second source of cholesterol in our body is the liver. Your liver make all the cholesterol your body needs. मतलब आप खाते कम हो पर आपका लीवर सिंथेसिस करता है कोलेस्ट्रॉल का। ये मैंने इसलिए बता दिया कि ये इसके कॉज को समझने में कोई कंफ्यूजन नहीं होता है ना। तो the cholesterol in your, in your body comes from two sources, the food you eat and your liver. Your liver make all the cholesterol your body need. Are you getting my point, है ना? तो ये अपन इतनी चीज अपन समझ गए, ठीक है ना। अब अपन आ जाते हैं कंपोजिशन ऑफ बाइल, ठीक है ना। पहले हमने क्या समझा, हमने समझा कोलेस्ट्रॉल क्या होता है, कहाँ से आता है, तो हमें पता चला कोलेस्ट्रॉल तो हमारा खुद का लीवर बनाता है। अब हम द-, जानेंगे बाइल का कंपोजिशन क्या है, कि जो बाइल होता है वो बाइल में क्या-क्या होता है, कैसे बनता है। तो the composition of hepatic bile is 98% तो पानी होता है, तो चलो ये तो हटा दो आप, 98% पानी हो गया, अब 2% की बात कर रहे हैं अपन, जिसमें 0.7% बाइल सॉल्ट होते हैं, बाइल, बाइल सॉल्ट है ना, बाइल, बाइल सॉल्ट्स होते हैं। 0.2% बिलीरुबिन होता है, 0.51% फैट होता है in the form of cholesterol, free free fatty acid and lecithin, ठीक है ना। तो क्या क्या होता है भैया, what is the composition of bile. जो हमारा लीवर पित्त बनाता है तो वो पित्त के अंदर के 98% तो पानी होता है, पानी के अलावा उसके अंदर होते हैं बाइल सॉल्ट होते हैं, बिलीरुबिन होता है और कोलेस्ट्रॉल होता है, फैट होता है in the cholesterol of, fat होता है in the form of cholesterol and free fatty acid, ठीक है ना। अब आते हैं हम मेन मुद्दे पे। अब आपको मैंने gallstone बताने के बाद सीधे कॉज ना बता के ये दो चीज़ें क्यों बताई। पहले मैंने आपको बताया कोलेस्ट्रॉल कहाँ से आता है ब्लड में, और दूसरा कंपोजिशन ऑफ बाइल क्या होते हैं, जिसके अंदर कंपोजिशन में एक मेन कंपोजिशन कोलेस्ट्रॉल भी है, क्योंकि ये सीधा इसके कॉज से रिलेटेड है। तो कॉज भैया, what is the cause of gallstone? Too much cholesterol in your bile. अब जैसा कि आपने देखा कि बाइल जो होता है, बाइल के अंदर भी कोलेस्ट्रॉल होता है। बाइल के अंदर जो कोलेस्ट्रॉल है that is the natural constituent of bile itself.
और दूसरी चीज, कोलेस्ट्रॉल का सिंथेसिस खुद हमारा लीवर करता है। ये आपने देखा अभी जो मैंने आपको कोलेस्ट्रॉल वाला जो फैक्ट अबाउट कोलेस्ट्रॉल में बताया। तो दोस्तों, जब भी लीवर के अंदर या बॉडी के अंदर फैट मेटाबॉलिज्म का गड़बड़ी होगा तो gallstone बनने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं, क्योंकि it is one of the most important cause of gallstone. What it is? It is too much cholesterol in your bile. Bile के अंदर जब ज़रूरत से ज़्यादा कोलेस्ट्रॉल होगा तो आपको gallstone बन जाएगा। क्यों? अब एक मेरा एक सवाल है कि मेरे पास एक गिलास पानी है, उसमें एक गिलास पानी में एक किलो शक्कर घोल दोगे क्या? नहीं घोल पाओगे। एक किलो शक्कर घोलने को एक स्पेसिफिक मात्रा होगी पानी की, कम से कम उतनी मात्रा आपको चाहिए। इसको हम कहते हैं सेचुरेशन पॉइंट किसी भी चीज़ का। हर एक लिक्विड के अंदर उसकी लिक्विड की मात्रा में सेचुरेशन पॉइंट होता है कि भैया ये एक गिलास जो शक्कर है या फिर एक गिलास पानी है, इसके अंदर सिर्फ इतनी शक्कर ही घुलेगी, क्योंकि अगर इससे ज़्यादा शक्कर मैंने रख दी या डाल दी तो वो बची हुई शक्कर उसमें क्रिस्टलाइन फॉर्म में हमेशा रहेगी, भले से मैं उसको दस साल घुमाता रहूँ। इसको केमिस्ट्री में बोलते हैं सेचुरेट हो जाना, सेचुरेशन हो जाना, कि जितना पानी था उस पानी के अंदर केमिस्ट्री के हिसाब से उस पानी के मॉलिक्यूल से जितने मॉलिक्यूल शुगर के बाइंड हो सकते थे वो सारे इसमें घुल जाएंगे, और उसके ऊपर जो मैं शक्कर डालूंगा वो शक्कर जो है वो हमेशा क्रिस्टलाइन फॉर्म में नॉन डिजॉल्व दिखेगी। The same thing is here कि बाइल जो सिक्रीट हो रहा है उस बाइल के अंदर जितना कोलेस्ट्रॉल नेचुरली सेचुरेट होके रह सकता है सिर्फ उतना कोलेस्ट्रॉल वो बर्दाश्त कर पाएगा, और सिर्फ अगर वो कोलेस्ट्रॉल उस लिमिट के नीचे है तो ही आपको पथरी नहीं बनेगी। पर आप हमेशा याद रखिए कि अगर आपके लीवर के अंदर कोलेस्ट्रॉल का सिंथेसिस ज़्यादा हो रहा है या फिर आप बहुत ज़्यादा कोलेस्ट्रॉल लेते हैं, बहुत जैसा आजकल तला गला लोग खा रहे हैं, तो ये कोलेस्ट्रॉल का लेवल जब बाइल में बढ़ेगा और उसके सेचुरेशन पॉइंट से ऊपर हो जाएगा तो वो जो एक्सेस जो कोलेस्ट्रॉल है वही क्रिस्टलाइज होके पथरी बना लेगा। तो पहला कारण gallstone का too much cholesterol in your bile, और the second one is too much bilirubin in your bile, जो कि दो मेन कंस्टिट्यूएंट बाइल के बताए थे। बाइल के कंस्टिट्यूएंट में 98% तो पानी था, उसके अलावा बाइल सॉल्ट थे, बिलीरुबिन था और कोलेस्ट्रॉल थे। तो जो आखिरी के जो दो हैं इनका बढ़ जाने की वजह से gallstone होता है। तो too much bilirubin in bile. Bilirubin is the chemical product which your liver destroy, uh, when your liver destroy old RBC. ये हम सब जानते हैं कि आरबीसी के डिस्ट्रक्शन के बाद जो बाय प्रोडक्ट होता है वो बिलीरुबिन होता है।
Some conditions such as the liver damage, certain blood disorder causes your liver to produce, produce more bilirubin. मतलब आरबीसी टूट रहा है और आरबीसी जो टूटता है उसको ठिकाने जब लगाया जाता है तो उस प्रोसेस के अंदर बिलीरुबिन निकलता है। तो जो लीवर की कैपेसिटी है आरबीसी को ठिकाने लगाने की, जब ये उससे ज़्यादा आरबीसी का डिस्ट्रक्शन होगा तो ये बिलीरुबिन लीवर की मेटाबॉलिक कैपेसिटी से ज़्यादा बिलीरुबिन बनेगा और वो जो बिलीरुबिन वाले स्टोन होते हैं they are pigmented stone, है ना, form when your gall bladder can not break down the excess bilirubin. मतलब जब लीवर एक्सेस बिलीरुबिन को ब्रेक डाउन नहीं कर पाएगा तो गॉल ब्लैडर में आके वो क्या हो जाएंगे, वो बन जाएंगे gallbladder stone, जो कि पिगमेंटेड होते हैं। दोनों के कलर में फ़र्क होता है। जो कोलेस्ट्रॉल के कारण जो स्टोन होता है वो स्टोन लाइट येलो कलर का होता है, ठीक है, ऑलमोस्ट इस कलर का है। जो आप ये देख रहे हैं ना, ये माइक्रोसॉफ्ट का जो विंडोज़ का निशान है, इसका येलो कलर जैसा। द तीसरा कारण है कि concentrated bile due to the fill gall bladder, ये तीसरा कारण है। ती-, तो पहला कारण ज़्यादा कोलेस्ट्रॉल होना, दूसरा कारण ज़्यादा बिलीरुबिन होना, और तीसरा कारण है गॉल ब्लैडर का हमेशा भरा रहना। भाई गॉल ब्लैडर कब भरा रहेगा? जब आपके खाने पीने का कोई एक साइकिल नहीं होगा, कोई टाइम नहीं होगा, कोई एक टाइम नहीं है जिस पे आप खाना खाते हो। आप हर कभी खाने बैठ जाते हो, कभी आप सवेरे जल्दी खा लेते हो, कभी आप दिन भर कुछ नहीं खाते हो। तो ऐसे लोगों के अंदर पित्त की थैली कब खाली होगी? जब भाई खाना खाने बैठोगे। और आपकी बायोलॉजिकल क्लॉक फिक्स होनी चाहिए कि भाई रोज़ तू 12 बजे खाना खाएगा तो रोज़ तेरी पित्त की थैली 12 बजे खाली हो जाएगी। पर ऐसे लोग बहुत ज़्यादा तादाद में जिनका कोई क्लॉक बायोलॉजिकल नहीं है, उनका कोई भी शेड्यूल नहीं है, उन लोगों के अंदर जो पित्त की थैली है ना वो कई कई घंटों तक, 24-24 घंटे तक खाली नहीं हो पाती। और वहाँ पे जो पित्त भरा रहता है वो एक स्टेडी स्टेट में, मतलब एक नॉन मूवमेंट में रहने के कारण, क्योंकि छोटा सा गॉल ब्लैडर उसमें भर दिया आपने टाइट पित्त, तो ऐसे लोगों के अंदर over the period of time ज़्यादा bile, full filled bile in the gall bladder की वजह से वो जो बेस वाला हिस्सा रहता है वहाँ पे क्रिस्टलाइजेशन होके वहाँ पे पत्थर बन जाते हैं। तो ये दे-, दोस्तों ये थे तीन कारण, है ना। अब यहाँ पे यही दूसरी, अ, तरह से ये डेफिनेशन है गॉलेस्ट्रो-, कोलेस्ट्रॉल स्टोन, मतलब गॉल स्टोन जो होते हैं मेन टू टाइप के होते हैं। कोलेस्ट्रॉल स्टोन जो कि कोलेस्ट्रॉल की जास्ती की वजह से होते हैं बाइल के अंदर, ये 80% ऑफ गॉल ब्लैडर जो होता है वो यही होते हैं, और ये येलोइश ग्रीन होते हैं, येलो ग्रीन कलर के होते हैं। वहीं पिगमेंट स्टोन जो होते हैं ये बिलीरुबिन की अधिकता की वजह से होते हैं और ये डार्क कलर के और छोटे होते हैं।
ठीक है ना। तो ये हमने समझा इसको बहुत अच्छे से। और दोस्तों अब फुल एंड फाइनल वीडियो को बिल्कुल ख़त्म करने पे हम जा रहे हैं। इसका ट्रीटमेंट, ट्रीटमेंट सीधा सीधा है, क्योंकि gallstone का जो पेशेंट होता है that is incorporated under the patient of lithemic constitution. तो लिथेमिक कॉन्स्टिट्यूशन को कवर करने के लिए इस पेशेंट को हम देंगे कैल्केरिया कार्ब 30, चार चार गोली दिन भर में 3 बार, प्लस लाइकोपोडियम 30, चार चार गोली दिन भर में 3 बार, और in the form of mother tincture being the patient of gallstone इसको हम देंगे बार्बेरिस वुल्गेरिस क्यू। और ये पूरा प्रिस्क्रिप्शन डिपेंड करेगा gallstone कितना पुराना है। तो हम देंगे इसको बर्बेरिस वुल्गेरिस क्यू मतलब मदर टिंचर, 15-15 बूंद दिन भर में 3 बार आधे कप पानी में। और मुझे उम्मीद है कि 2 से 2.5 महीने के उपचार के बाद इसके अंदर बहुत इम्प्रूवमेंट आएंगे। अब सबसे पहली चीज़ ये आप समझ लीजिए कि what could be the improvement. Improvement क्या होंगे? देखिए, इम्प्रूवमेंट ये होंगे कि gallstone पहले तो छोटा होगा, पर ये ज़रूरी नहीं कि gallstone के साइज़ में रिडक्शन हो, ये बिल्कुल ज़रूरी नहीं है। शरीर क्या करता है होम्योपैथिक ट्रीटमेंट के बाद, अब एक एग्जांपल देता हूँ आपको कि आपने किसी का स्लिप डिस्क का इलाज करा, उसकी एमआरआई में नर्व कंप्रेशन था शियाटिक नर्व में। अब मेरा ये सवाल है, उसको हमने ट्रीट करा तो क्या उसका वो पैथोलॉजी चला गया? नहीं जाएगा। पैथोलॉजिकल चेंजेस जो एक बार आ जाते हैं वो कभी भी पलटते नहीं वापस। बट होम्योपैथिक ट्रीटमेंट से बॉडी उस पैथोलॉजिक पार्ट को आइसोलेट कर देती है, वो उस पैथोलॉजी जो बन गई है उसके साथ हमारा एक एडजस्टमेंट बिठा देती है, और वो एडजस्टमेंट से वो पैथोलॉजी हमको लाइफ टाइम में कभी भी परेशान नहीं करेगी। तो ऐसे पेशेंट्स मैंने देखे हैं जिनको बहुत बड़े gallstone थे, उनका ट्रीटमेंट हमने करा, उनका ट्रीटमेंट हमारे सीनियर्स ने करा, और उस पेशेंट को वो प्रॉब्लम उसके बाद ज़िंदगी में कभी भी नहीं हुई। यद्यपि वो जब भी उसकी सोनोग्राफी हुई, वो gallstone भला पहले से 10 एम एम छोटा है, पर फिर भी वो आज कहीं ना कहीं एक छोटा सा पार्ट में दिख रहा है, है ना। तो दोस्तों बॉडी क्या करती है, होम्योपैथिक ट्रीटमेंट से ऐसे जो पैथोलॉजिकल चेंजेस बहुत ज़्यादा जगह हो जाते हैं, उन चेंजेस के साथ हमारा एक एडजस्टमेंट को बिठा देती है, और वो एडजस्टमेंट की वजह से हम लाइफ टाइम उस बीमारी के साथ बिल्कुल भले चंगे जीते हैं। ना बीमारी हमसे कुछ कहती है, ना हमको बीमारी से कुछ कहना पड़ता है, है ना। और दोस्तों यही होम्योपैथी की खूबसूरती है। तो दोस्तों इस वीडियो के साथ यहीं तक इसको समाप्त करते हैं, और बहुत जल्द आपसे अगले वीडियो में मुलाकात होती है। तब तक के लिए नमस्कार।